प्रदान मंत्री नरिंद्र मोदी से मध्धेश्य आए देशों के विदेश मंत्रियों ने की मुराकात विदेश मंत्री एजेशन कभी रहे मौजूद कई मुद्दों पर हुई जड़्चा कलपले आगराज के दोरे पर जोएंगे पीए मोदी कई योजनाओ की देंगे सौगात पर एक ब्राउन में जन्समा को करेंगे संबोधे जौनपूर में दो हजार करोड की कई पर योजनाओं का हुआ श्लाने आसीम योगी बोले चोपी सोच वाले नहीं कर सकते विकास रिकिन गटकरी ने वंश्वाद को लेकर विपक्षपर कसाथ तंच यूपी के अलग अलग जिलों में बीजिपी निकाल रही जन्बिश्वास यात्रा डिपी सिंदने शर्माली गर्तों वही केंड्रिय मंत्री संचीव बालिया नौर्ध भूपेंडर चोधरी मुझपरनगर में रहे मौजो तेजी से बढ़ रही ओमिक्रोन की रप्तार महराश्ट्र में छे नई मामने देश्वी ओमिक्रोन की आखड़े एक सुख साथ के पांग वंदे मात्रों में आप देख रहे हैं नेटवर्क 10 और मैं हूँ आपके साथ आशिमातियागी काशी विश्वनाफ कोरिडोर के लोकारपण के बाद दिविकाशी भव्वे काशी अप्यान के तहत आगामी 23 दिसंबर को पियमोदी अपने दूसरे दौरे पर वारणसी पहुँच रहे हैं इस दौरान पियमोदी पिंटरा के कर खियाव में 500 करोड रुपे की लागस से बनने वाले डेरी प्लांट का शिलानियास करेंगे साथ ही वो 2100 करोड की 25 पर योजनाओं की सौगाद देंगे इसमें 1200 करोड की 4 पर योजनाओं का शिलानियास भी है जबकि 863 करोड रुपे की 21 पर योजनाए लोगों को समर्पित की जाएगी अमूल प्लांट के शिलानियास के साथ भारते मानक विरो की तर्ष पर दुग दुदपादों की गुडवत्ता के मानक की शुरुबात होगी वहीं अमूल प्लांट के साथ ही रामनगर के दूद प्लांट का संचालन बायो गैस से शुरू किया जाएगा जिससे पुर्वांचल के 5,000 लोगों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार के लेगा तो है 27 दिसंबर को हिमाचल में जैराम ठाकूर सरकार के 4 साल पूरे होने जा रहे हैं इस खास अपसर पर प्रधान मंतुरी नरींद्र मोधी दूसरे ग्राउंट ब्रेकिंग समारो में मुख्य अतित्री के बतौर शामिल होने के लिए मंडी पहुच रही है इससे पहले ग्राउंट ब्रेकिंग समारो शिमला के पीटर हाफ में हुआ था मंडे के आयूचिन के तैयारी जोर शोर सी की जा रही है मंडे के पड़ल मैदान में प्रदर्शनिया भी लगाई जा रही है राच्य सरकार दूसरे ब्रेकिंग समारों में कुछ बड़े निवेशिकों को आमंतरत भी कर रही है राच्ची सरकार के मुताबिक इन में 600 से ज्यादा 1000 करोड रुपए के निवेश स्थापित करने वाले निवेशिकों को निमंत्रन दिया जाना है दूसरे ग्राउंट ब्रेकिंग समारों में 15,000 करोड के निवेश का लक्ष रखा गया है 2017 में हिमाचल प्रदेश में बीजेपी के सरकार बनी थी बीजेपी ने राज्य के 68 सीटों में से चवाली सीट जीत कर शांदार सफलता हासल की थी बीजेपी ने यहां मंडिक शित्र के निता जैराम ठाकुर को मुख्यमंत्री बनाया हिमाचल के सियासत में मंडिक शित्र के वे पहले नेता है जो मुख्यमंत्री बने इससे पहले शिमला, कांगडा, सिर्मॉल इलाके के नेता मुख्यमंत्री बने है जैराम ठाकोर मुख्यमंत्री बनने वाले राजी के छटे नेता है और हिमाचल प्रदेश के चौधवी मुख्यमंत्री हैं हिमाचल में कॉंग्रस नेता यश्वंत परमार आठ मार्च 1952 को राज़ी के पहले मुख्यमंत्री बने थे 1956 से 1963 तक राज़ी में रास्टरपती शासन रहा एक बार फिर सता परमार के हाथ में आई उन्होंने अगले 10 सालों तक शासन संभाला इसके बाद कॉंग्रस नेता 1983 में सीम बने वीरभत्र सिंग ने दो पारियों में 7 साल तक सता हासल की सीम के ग्रह जिले मंडी के संसदी ओप चुनाव में बीजेपी प्रत्याशी खुशाल ठाकुर को कॉंग्रस की प्रतिभा सिंग ने हरा दिया जबकि 2019 के लोग सभा चुनाव में बीजेपी प्रत्याशी राम सरूप शर्मा ने 4 लाग से भी अधिक मतों से यहां जीत हासल कर अपना रिकॉर्ट बनाया था लेकिन 2 साल में ही बीजेपी ने यह सीट गवाली बीजेपी को यह जटका तब लगा है जब मंडी लोग सभा क्षेत्र में आते 17 विधान सभा क्षेत्रों में से 14 में बीजेपी के विधायक है जबकि कॉंग्रस के महस तीन ही विधायक है जब महस एक साल में राजे के चुनाव होने है तब बीजेपी राजे में अपने आधार को बनाए रखने के लिए खासा ध्यान देना चाहती है अब ऐसे में बीजेपी भी जनता को अपने प्रभाव में लेने की कोशिश में है पार्टी संगठन और कारकरताओं का मनोबल बढ़ाने के लिए बीजेपी पूरे तामजाम के साथ आयोजन में जुटी है इसे पहले मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर ने कहा है कि इस उप्चुनाव के परिणाम से हताश होने की कोई ज़रूरत नहीं है बरहाल बीजेपी हर हाल में मिशन रिपीट को पूरा करेगी माना यह जा रहा है कि इस अबसर पर राज्य में 20,000 करोड निवेश के प्रस्ताव को मन्जूरी मिलने की संभाव नाए है राज्य सरकार की पूरी कोशिश है कि दूसरी ग्राउंट ग्रेकिंग सेरमेनी पहले से कही ज़्यादा बड़ी हो इसके लिए हर स्तर पर प्रयास किया ज़ा रहा है ब्यूरो रिपोर्ट नेटवर्क टेम इसके बाद उन सभी के प्रातना पत्र को अधिकारियों को सौप कर क्रिया निवन का निर्देश भी दिया तो मौके पर सिम ने अधिकारियों को निर्देश भी दिये हैं कि जनता दर्बार में जो समस्याएं जन लेकर पहुँचे उनकी समस्याओं को जल से जल दूर किया जाए और इस बीच आपको सीधे लखनव ले जलते हैं और ड्रोन शो यहाँ पर लाइटन शो और जो कहीं न कहीं इस समा को खूबसूरत करता हुआ तो यह भारत का अब तक का सबसे बड़ा ड्रोन शो तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन पर सीधे इस ड्रोन शो की हम दिखा रहे हैं तो लखनव से लाइव तस्वीरे हैं तो बहाद ही खूबसूरत नजारा एक साथ आप देख सकते हैं और लाइटन शो के जरीए इस पूरी तस्वीर को दिखाया जाएगा तो ये सीधी तस्वीरे आपको लखनव से ड्रोन शो की एक भव्य आयोजन तो यूपी के लखनव में ये सबसे बड़ा अब तक का ड्रोन शो तो ये मेगा शो की तस्वीरे आपको सीधे तोर पर हम दिखा रहे हैं यूपी परिटन विभाग का आयोजन यहाँ पर उनकी तरह से किया जा रहा है तो मुखी मंत्री योगी आदितनात के साथ किंद्रे मंत्री मिनाक्ष्वी इस कारिक्रम का उद्खाटन यहाँ पर करेंगी परिटन विभाग के शो को भविता देने रूस से 500 ड्रोन मंगाए गए उस कारिक्रम के दौरां लाइटन चो का आयोजन भी जिसकी यह सीधी तस्वीर है आपके टीवी स्क्रीन पर तो लक्नव में यह कारिक्रम आयुजित किया गया इस कारिक्रम में आजादे से जुड़े नायको और आजादी में उत्तर प्रदेश की योगदान को ड्रोन शो के जरिए दर्शा आया जाएगा तो वारत की आजादी की पिच्छतर वर्ष की अमरत महतसब के अफसर प्रदेश की यह जाएगा पर देश के अब तक के सबसे बड़े ड्रोन शो की यह सीधी तस्विरे लखनव से हम आपको दिखा रहे हैं तो लखनव में 1857 की प्रथम करांती का साक्षी बनी रेजिजिजिंसी में ये कारिक्रम आयोजित हो रहा है इसकी थीम प्रथम भातिये स्वाधीनता संग्राम सन 1857 से लेकर 1947 तकी जो गाथा है वो इस शो के जरिये दर्शाई जाएगी तो इसमें आस्मान में एक साथ 500 ड्रोन के माध्यम से संगीत लेजर लाइट और रंग विरंगी का लाबाजियों को प्रस्तुत किया जाएगा ड्रोन शो के लिए रूस से 500 ड्रोन मगाए गए हैं इसके लिए रूस से ड्रोन इंजिनिरों की विशेश टीम 18 दिसंबर से लखनव में हैं इस टीम ने शो का ट्राइल भी रविवार को किया था और अब सब के सामने ये ड्रोन शो तरशाया जा रहा है आप तस्वीरों में देख रहे हैं तो कारिक्रम के लिए रेजिदेंसी में सभी लोगों के लिए प्रवेश निशुल कर रखा गया है इससे पहले 2020 में मुंबई में 250 और प्रदेश में प्रियाग राज कुम्ब में 100 ड्रोन का प्रदर्शन किया गया था तो ये अब तक का सबसे बड़ा शो जिसमें एक साथ आस्मान में 500 ड्रोन संगीत लेजर लाइट और रंग बिरंगी कलाबाजियों को प्रस्तुत करेंगे और उसी की बानगी दिखाती है तस्वीरे हैं तो रूस से ये 500 ड्रोन मंगाए गया आजादी के अमरित महुत्सव और चौरी चौरा शिताबदी समारों के अपसर पर संस्कृती मंत्राले बारत सरकार परेटन और संस्कृती विभाग उत्तर प्रदेश के इस कारिक्र में मुक्य मंत्री योग्या दितनात मुक्य अतिती केंद्र सरकार में संस्कृती राज्य मंत्री और उत्तर प्रदेश के उप मुक्य मंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा विशीष्ट अतिती होंगे तो इस दौरान सभी लोगों के बैठने के लिए प्रयाप्त व्यवस्था यहां पर की गई है तो एक भव्वे नजारा यहां पर दिखाई पड़ता हुआ तो यह सीधी तस्वीर हैं आपको लखनव से रेजिदेंसी में यह आयोजन यहां पर किया जा रहा है तो ड्रोन शो को दिखाने के लिए रूस से 500 ड्रोन यहां पर मंगाये गए हैं रूस से ड्रोन इंजिनिरों की विशेश टीम लखनव में डेरा उनकी तरफ से डाला गया रविवार को ट्राइल किया गया और अब यह शो सबके सामने जो लोग यहां पर पहुँच रहे हैं निशल को उनकी एंट्री तो मेगा ड्रोन शो के आयूजर में मोक्य मंत्री योग्याद इतिनात मोक्य आतिती होंगे डिप्टी सीम दिनेश शर्मा भी तो वहीं बारा सरकार की संस्कृती राज्य मंत्री मिनाक्षी लेकी और अन्या मंत्रेगण भी हिस्सा लेंगे तो इससे ड्रोन शो के जरिये जो प्रथम क्रांती है उसको भी दर्शाने की कोशिश होगी तो बहुत खूब सूरत नजारा लगातार इस पर नज़र बनी रहेगी रुकेंगे बहुत चोटे से प्रेंट के लिए देश में पतास से अस्ति प्रतिशत लोगों को विटामिन डी बी ट्वेल कैल्सियम आइरेन ओमेगा विटामिन सी जिंक और प्रोटीन की डेफिसेंसी से अर्थराइटी स्खोन की कमी लो इमिनिटी कमजोरी कैंसर ओटमेंट डिजीज ब्रेन और नवस सिस्टम के ख़दर इनी पोशक तत्मों की कमी को पूरा करने के लिए पतंदली नुटिला ने तैयार किये हैं प्लांट बेस्ट नेचिरल और गिनिक नुटिया सिटिकर्स नुटिला के प्राक्तिक मोशन से मिले गया आप रोगों से लड़ने की शक्ति वह सौस्थ दॉक्टर बंकर मरीजों क की सेवा करने का सपना देखने वाले विद्यार्थियों में तमाम विद्यार्थी आर्थिक रूप से कमजोर और मध्यम वर्गिये परिवारों से आते हैं चिकित्सा शिक्षा की महंगी फीस उनमें से कई विद्यार्थियों की रह में रुकावट लाती है और उनके सपने अधूरे ही रह जाते हैं। लेकिन अब ऐसे चात्र चात्राओं के सपनों को साकार करने के लिए उत्तरा खंड सरकार ने पढ़ाई की फीस घटा कर चात्र चात्राओं को दी है एक अनोखी सौगार। यही नहीं। प्रदेश सरकार इसी शैक्षणिक सत्र यानी 2021-2022 से MBBS कोर की विवस्था लागू करने जा रही है। मुख्यमंत्री पुषकर सिंग धामी की अगुवाई में हाल ही में प्रदेश सरकार ने राज किये मेडिकल कॉलेजों में नॉन बॉंड़िड MBBS कोर्स की फीस चार लाख रुपे प्रती वर्ष से घटा कर एक लाख 45,000 रुपे प साले विद्यार्तियों की अलावा पहले से अध्ययन रत्षात्र चात्राओं को भी बड़ी राहत मिली है। सरकार के इस एतिहासिक फैसले के बाद पूरे देश में उत्तरा खंड ही एक मात्र ऐसा राज्य बन गया है जहां सबसे कम पीस में होगी MBBS की पढ़ाई। उत्तरा खंड सरकार के मजबूत इरादों में है दब MBBS की मेंगी पीस अब हुई आधे से भी कम। विकल्प रहत संकल्प नए इरादे युवा सरकार। 2017 से पहले जो लड़के हैं कलती हो जाती है बोल कर छूट जाते थे। 2017 के बाद उन अपरादियों पर होती है कारवाई। फर्क साफ है 2017 से पहले मेरट से दिल्ली पहुँचना था दूभर 2017 के बाद दिल्ली बस एक घंटे दोर फर्क साफ है 2017 से पहले कर्ज की बोज तले दवाधा किसाना, 2017 के बाद कर्ज माफी से हुआ है खुशहा, फर्क साफ है 2017 से पहले भैज ढूमने वाली पुलीस, 2017 के बाद अपरादियों को काबू करती है, फर्क साफ है चान्नी चौक से, करोल बाद तक, चावडी बजार से, इंडिया गेट तक, दिल्ली दिलवालों की और एक बाद आपका एक बार पिर स्वागते खबरों में आगे बढ़ेंगे, पंजाब हर्याना हाई कोट ने संजीव शर्मा बिर्टू को ही पतियाला का मेर बने रहने के निर्देश ने है इस मामली में पंजाब सरकार ने पतियाला नगर निकम को पत्र लिखा है कि 25 नवंबर को संजीव शर्मा के खिलाब जो नौ गॉन्फिडेंस मोशन लाया गया था वो नियमो के तहत नहीं था और ऐसे में जब दुबारा नौ गॉन्फिडेंस मोशन लाया जाएगा तो नि एडी ऑफिस से बाहर निकली एश्वरिया राय बच्चन तो इस वक्त ये बड़ी और एम खबर आपको बता दे कि आज समंध बीज़ा गया था अलग कि पहले यह बात यहाँ पर कही गई थी कि एश्वरिया राय बच्चन आज एडी दफ्तर नहीं पहुंचेंगी लेकिन इस बीच अब यह बड़ी खबर आ रही है एडी ऑफिस से बाहर निकली एश्वरिया राय बच्चन से एडी की पूश्ताच अब खत्म हो गई है तो पनामा पेपर्स लीक मामले में यह पूश्ताच हुई है करीम साड़े 6 घंटे तक यह पूश्ताच की गई तो साड़े 6 पूश्ताच के लिए इससे पहले दो बार समन दिया जा चुका था लेकिन किसी हवाला देते हुए एश्वर राय बच्चन एडी के सामने पेश नहीं हो पाई थी लेकिन इस बार एडी के सबक्ष वो पेश हुई साड़े 6 घंटे पूश्ताच हुई है और अब इस पूश जुड़े यहां पर किये गए और अब यह साड़े 6 घंटे की पूश्ताच खत्म हो गई है तो इस वक्त की यह बड़ी और एहम खबर आपको दे रहे है तो एडी की तरफ से से पहले एश्वर राय बच्चन से पूश्ताच के लिए समन बेजा जा चुका था लेकिन किसी क 6 घंटे तक यह पूश्ता चली कई सवाल जवाब और S.P. लोकेंद्र सिंग ने खुद वैक्सिनेशन प्रमान पत्रों देखा कर सच्चिवाली में प्रवेश किया साथी सच्चिवाली में आने वाले करमचारियों और लोगों की वैक्सिनेशन रिपोर्ट ऑनलाइन देखने के लिए करमचारियों के एक टीम भी तैनात कर ये टीम लोगों की मदद कर रही है तो साथी डीसी ने बस स्टेंड और अस्पताल में लगे कैम्पों का निरिक्षण भी किया देखे परशासन ने पिछले तीन-चार दिन से त्यारियां करी हुई है पूरी की पूरी अमारी लगबग 237 में फिल्ड में हैं जो कि अमारी अक्टिवेटी टीम्स हैं हम ये चाह रहे हैं कि तूरे जिले को अमकवर करें इस महीने के अंति तक तो वहीं हमवाला की मिशन अस्पताल में 20 बेट के आदूनी का इसी वाड का उधगार्टन किया जिसका शुभारम हर्याड़ा के स्वास्ते मंतरे अनिलविश ने किया उधगार्टन सवारों में पहुँचे अनिलविश का मिशन अस्पताल के डिरेक्टर सुनिल सादिक ने जोड़दार स्वागत किया तो इस मौके पर अनिलविश ने अस्पताल में बनाये गई चैपल का भी धार्मिक बैल बज़वा कर शुभारम किया कारिक्राम में मौझूद लोगों को संबोधित करते हुए डॉक्टर सुनिल सादिक ने अनिलविश की जम कर तारीफ की तो इस दौरान अनिलविश ने अस्पताल को 20 लाग रुपे देने की घोशना भी की अज़ अबाला को ले आए और आज हमारे बीच में वही मसीह हमारे बीच में माचूद है और मैं बहुत ज़्यादा टाइम ने लूंगा यह उस्पिटल जो है यह उनी का है यह अम्बाला की जनता का है यह मिशन होस्पिटल 1883 से सेवा में है इसी जनता की इसी के लिए उन्होंने काम किया है और जब यहां पर है तो वो इसी अम्बाला की सेवा के लिए हमेशा लगा रहेगा आज भी कैथ लैब का यहां पर उद्गाटन किया गया और वीश बेड़ के आई सी यू का भी जिसकी सारे क्षेट्र को बहुत जुरूरत है वो बनाया गया और उसका उद्गाटन किया गया मैं भी अपने फंड से बीस लाक रुपया देना चाहता हूं कि आप इसको और बढ़िया बनाएं और मैंने तो एक दिन आपकी देहली से सारी मैनेजमेंट आई हुई थी मैंने का आपके पास इतनी जमीन है आप यहां पर मैडिकल कारस बनाएए मैं आपको मंजूरी रादे तो एदॉलपूर के दौरे पर पहुंचे जिला प्रभारी और राजस्थान के खेल मंत्री अशोग चांदा ने जिला कलेक्टर परिसर के सूचना संपर्क कार्याले में प्रदेश सरकार के उप्लब्दी विकास प्रदर्शनी का पीता काट कर उंखाटन किया तो प्रभार रूंस प्रू Blockchain के राजस्तान के नहीं पुरे देश्ट के बहुत बड़ी समस्राइब आज की तरह जिन पर देशों की जनसंग्य आ कि जनसंग क्या ही नहीं है तो आप बिरोजगारी दर कितनी भी हो आंखड़ा बड़ा नहीं आएगा राजस्तान बड़े प्रदेशों में से है उस कारण निश्चित रूप से यहां पर बिरोजगारी बहुत ज्यादा और अब बिग बॉस की बिग बॉस 15 के पूरे सीजन में प्रतीक और निशान की दोष्टी के करसीदे पढ़े गए और इन दोनों की दोष्टी के बीच करण और शमीता तक नहीं आ पाए लेकिन अब लग रहा है कि जो करण और शमीता नहीं कर पाए वो देवोलीना ने करती ह और देवोलीना के लिए इन दोनों में इतनी जबर्दस्त लड़ाई हो रही है कि कोई माइक उतार कर फेक रहा है तो कोई प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंच वा रहा है फिनाले से सर्थीन हफते दूर किसके नाम होगा अगला टिकेट टु फिनाले पुराः शमीता को अटाओ टिकेट टु फिनाले में से यह राख पार करने वाला किसी एको करेगा टिकेट टु फिनाले रेसे बाहर पार आपे सिन्हें से ठाहिए नहां लग Urla कि खारी और्यो हाहे । सिन्हें स्थिम्स हां कर आप में कभी नहीं कि लुक जार नाहे बार्वान एलक गिल्र, अपर एलक वे टें, tabii क्रिष में लड़ा है भुग allá मेरेना एल्ग कर देवुलीना को टिकेट टुप फिनाल इतिलाने में तूट जाएगी एक पक्की दोस्ती तू हमेशा तेरे हिसाब से करता है चीज़ें अब जीट को देवुलीना पसंद है लेकिन देवुलीना है कि प्रतीक के आगे उन्हें कुछ ही दिखाई नहीं दे रहा है और अब ये बात अभी जीट को बुरी लग रही है तुमको बात पसंद देना दादा हो पता चलता दादा आपका हर शब्द में वह है लेकिन देवो प्रतीक के अंदर कुषरी है उसको परे पुरे घर में कोई ना मिले चलेगा प्रतीक चाहिए I don't know how you take it. Yes, I got attracted towards you. जो आपने प्लान मनाया था कि में देवो के साथ रोंगा है दो हकते में चोपट आखों में नीद नहीं है रातों में मुझे को जो आप सौचरे रहो ना वो होगा ही नी दो हकते में अकेले पड़ गयो आप आप देखना ये होगा कि आखर कब तक सुरेश अपने भेगर होने की सच्चाई को चुपा पाएगा और उसे के साथ इस बुलिटर में फिला लेतना है आप देखते ही नेट्वोक टेम जैहीं क्या आप दुबले पतले कमजोर हैं आपकी सेहत नहीं बनती भूख कम लगती है वजन नहीं बढ़ता दरसल में बात खाना पीना खाना नहीं है में बात है खाया पिया लगना और अगर खाया पिया लगेगा ही नहीं तो सेहत बनेगी कैसे इसलिए हमारी संस्था सन्यासी आयरविदा ने एक ऐसी दवा बनाई है जो कि आपके पाचन तंतर को आपके लीवर सिस्टम को ठीक करने का काम करती है ताकि आप जो भी खाएं उसका पूरे का पूरा निचोड आपके शरीर को लगे आपकी भूख बड़े, खाया पिया सही से लगे, नया खून बने, हड्डियों में जान आए, वजन बड़े, ताकत बड़े, चेहरे पर नूर आए और आप मुटे तगडे, खूब सूरत परसनेलिटी के मालिक बन जाए ये दवा पूरी तरह से आईरविदिक होती है इसका शरीर पर कोई भी साइड एफेक्ट, कोई भी नुकसान या दुश पर भाव नहीं होता लड़के, लड़कियां, दोनों इसका इस्तमाल कर सकते हैं और पहले पंदरा दिन के अंदर ही आपको इसका असर महसूस हो जाएगा सिर्फ छेसो पचास रपे की, पूरे एक महीने की दवा होती है और आप इसे घर बैठी, 011-45-45-45-45 पर फोन करके दवा मंगवा सकते हैं